नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में कवर करेंगे Chennai Super Kings versus Royal Challengers Bangalore के बीच में खेले जाने वाले फर्स्ट आईपीएल मैच को। कैसी रहेगी पिच रिपोर्ट, क्या रहेगी दोनों टीम्स की प्लेइंग इलेवन, किसको पिक करना है, किसको ड्रॉप करना है, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बेस्ट चॉइस कौन होगा, कौन से हाई सिलेक्टेड प्लेयर इस मैच में फ्लॉप हो सकते हैं एंड कौन से low selected differential game changer trump card player इस मैच में परफॉर्म करेंगे जो कि आपको one sided grand leagues and small leagues win कराएंगे। लास्ट सीजन सबसे ज्यादा grand leagues and mega grand leagues हमारे मेंबर्स ने विन किए थे और इन सभी का रिजल्ट प्रूफ आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़कर देख सकते हो, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में है। और इस वीडियो को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आप सभी के लिए इस वीडियो में ढेरों सारा फ्री गिवअवे है और इस गिव में कैसे पार्टिसिपेट करना और क्या उसके रूल्स है आपके स्क्रीन पर अभी दिख रहे होंगे। सिंपल से आपको चार रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे। पहला, आपको इस वीडियो को फुल वॉच करना है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट रूल है। सेकंड, आपको इस वीडियो को लाइक करना है। थर्ड, आपको इस वीडियो पे कमेंट करना है। फोर्थ, आपको चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे करना है। जो फर्स्ट फाइव यूजर्स इस वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर करेंगे उनको गिव प्राइज मिलेगा। फाइव रैंडम रेगुलर यूजर्स को गिव प्राइज मिलेगा। फर्स्ट फाइव यूजर्स जो इस वीडियो में क्वेश्चन पूछा जाएगा उसका आंसर अगर सही देंगे तो उनको गिव प्राइज मिलेगा और एक यूजर को मिलेगा वन लाख रुपीस आईपीएल 2024 के एंड में, जो सभी वीडियोस को फुल वॉच करेगा, लाइक करेगा, शेयर करेगा, कमेंट करेगा और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे करेगा। ये गिव अवे डेली होगा, हर वीडियो में होगा। सभी लोग इस गिव में पार्टिसिपेट कर सकते हैं इन सिंपल से रूल्स को फॉलो करके। चार गिवअवेज होंगे डेली हर वीडियो के अंदर और आप फ्री में ढेरों सारा अमाउंट यहां से विन कर सकते हैं। और अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया, बहुत कुछ आप मिस कर रहे हैं। बट टेलीग्राम चैनल ज्वाइन क्यों करना है? लाइनअप्स के बाद कई सारे ऐसे अपडेट्स होते हैं जो यूट्यूब पे हम कवर नहीं कर पाते हैं, like final pitch report, confirm playing eleven, most important जिस ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग टीम से हम खेलते हैं सेम टीम आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हम टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करते हैं। एंड डेली टेलीग्राम यूजर्स के लिए वन लाख से लेकर के फाइव लाख तक बिल्कुल फ्री गिवअवे रहता है, उन सब का भी आप बेनिफिट उठा सकते हैं। तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ना कैसे है, जो अभी आप वीडियो देख रहे हैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन दोनों ही जगह आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। लिंक पर क्लिक कीजिए और फ्री टेलीग्राम चैनल अभी ज्वाइन कीजिए। और आप में से काफी ऐसे मेरे भाई होंगे जो कि पहली बार इस चैनल के वीडियो को देख रहे होंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे कर दीजिएगा। स्टार्ट करते हैं पिच रिपोर्ट से। फ्रेश पिच का इस्तेमाल किया जाएगा। पिच की बिहेवियर की बात करें, न्यूट्रल एंड बैलेंस्ड विकेट यहाँ का रहता है। बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों को पिच से बराबर की मदद मिलती है। पेसर्स और स्पिनर्स में रिसेंटली जो मैचेस यहाँ पर खेले गए हैं, लास्ट सीजन आईपीएल के अंदर टोटल नाइन मैचेस खेले गए थे।
ओडीआई वर्ल्ड कप के यहाँ पर कुछ मैचेस खेले गए थे, अगर आप वहाँ पर देखेंगे तो पेसर्स गेंदबाज इवन ज़्यादा डोमिनेट किए हैं as compare to spinners. ODI world cup के अंदर 45 विकेट्स मिले थे पेसर्स को एंड 25 विकेट्स मिले थे स्पिनर्स को। वहीं अगर आप देखोगे जो 9 मैचेस खेले गए थे आईपीएल 2023 के अंदर, वहां पर भी पेसर्स गेंदबाज ने डोमिनेट किया था, 65 विकेट्स उनको मिले थे और स्पिनर्स को 46 विकेट। तो आमतौर पर हमने सबसे यही कहते हुए सुना है कि चेपॉक की जो पिच है, जो चेन्नई की पिच है, वहाँ पर स्पिनर्स गेंदबाज डोमिनेट करते हैं, बट ऐसा बिल्कुल भी पिछले एक दो साल के अंदर हमें देखने को नहीं मिला है। यहाँ पर पेसर्स गेंदबाज ने भी बहुत अच्छा काम किया, तो बिल्कुल भी आप पेसर्स गेंदबाज को यहाँ पर इग्नोर करके ना चले। और ख़ासतौर पर वैसे पेसर्स जो कि कटर बॉल डालते हैं, बॉलिंग के अंदर वेरिएशन करते हैं, चाहे लेंथ के अंदर वेरिएशन हो या फिर स्पीड के अंदर वेरिएशन हो, और जो गेंदबाज डेथ में यहाँ पर बॉलिंग करेंगे उनको बहुत ज़्यादा विकेट मिलने वाले हैं। लाइक शार्दुल ठाकुर, शार्दुल ठाकुर इस सीजन जो भी मैचेस खेले जाएंगे ma chidambaram stadium Chennai के अंदर, वहां पर आपके लिए ग्रैंड लीग्स के अंदर हमेशा कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए एक डिफरेंशियल चॉइस निकल करके आएंगे। यहां की अगर मैं पिच की बात करूं तो स्लो विकेट हमें आमतौर पर देखने को मिलता है। स्टार्टिंग में, स्टार्टिंग के 10 ओवर के अंदर यहां पर बल्लेबाजी करना आसान रहता है, लेकिन जैसे जैसे गेम आगे की तरफ प्रोग्रेस करता है पिच यहां पर स्लो होता जाता है, इसलिए इसको हम टू पेस विकेट भी बोलते हैं। और बाद में बल्लेबाजी करना थोड़ा सा पर मुश्किल रहा है। पिछले सीजन 9 मैचेस खेले गए थे और इन 9 में से 5 मैचेस पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती थी और बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम 4 मैचेस जीती थी। अब देखो सेकंड इनिंग्स के अंदर हमें ड्यू भी देखने को मिलता है, बट स्टिल पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम यहां पर अगर अच्छा स्कोर कर देती है 170, 180 तो टारगेट यहां पर इजीली डिफेंड हो जाता है। लेकिन अगर बहुत कम रन बनाती है 140, 150 या फिर 130 के राउंड, तो वो टारगेट यहां पर चेंज हो सकता है। तो इस बात को आपको ध्यान रख करके चलना है। हम आमतौर पर यहाँ पर ड्राई पिच हमें देखने को मिलता है, क्रैक्स यहाँ पर होते हैं। हालांकि पिच इस बार फ्रेश होगा, पहले स्टार्टिंग मैचेस के अंदर हमें ज़्यादा आपको आप कह सकते हो कि टर्न और ग्रिप देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन जैसे जैसे पिच यूज्ड होंगे, जैसे जैसे गेम आगे की तरफ प्रोग्रेस करेगा, टूर्नामेंट आगे की तरफ जाएगा, वैसे वैसे आप देखोगे कि स्पिनर्स गेंदबाज का रोल बढ़ता जाएगा। स्पिनर्स गेंदबाज को यहाँ पर अच्छा खासा टर्न और ग्रिप देखने को मिलता है। औसतन अगर बात करें टर्न की तो 2.5 डिग्री के अराउंड टर्न हमें देखने को मिला था वर्ल्ड कप के अंदर भी, और यहाँ पर जो आईपीएल 2023 खेले गए तो वहां पर भी। सो ओवरऑल अगर बात करें तो क्वालिटी बैट्समैन जो कि स्पिन को बहुत अच्छे से खेलते हैं, जो यहाँ पर स्लो विकेट पर थोड़ा अच्छे से बल्लेबाजी करता है, आपको हम बताएंगे एक एक बैट्समैन के बारे में किसका क्या स्ट्रेंथ क्या वीकनेस है, तो बने रहना वीडियो के साथ एंड तक। स्पिनर्स गेंदबाज एज यूजुअल स्पिनर्स को आपको यहाँ पर बिल्कुल हल्के में नहीं लेना है, लेकिन मैं आपसे कहूंगा कटर बॉलर्स के ऊपर थोड़ा सा स्पेशल ध्यान देकर के चलना, क्योंकि यहाँ पर जो कटर बॉलर्स हैं उनकी सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ज्यादा कम है और वो आपको ग्रैंड लीग जिताने में काफी ज्यादा हेल्प करने वाले हैं, क्योंकि लो सिलेक्टेड प्लेयर ही आपको ग्रैंड लीग जिताते हैं, ना कि हाई सिलेक्टेड प्लेयर, क्योंकि हाई सिलेक्टेड प्लेयर तो हर एक ओपोनेंट्स की टीम में आपको देखने को मिल जाएंगे। फर्स्ट इनिंग और सेकंड इनिंग स्कोर कार्ड का अगर कंपैरिजन करें तो आप देख सकते हो कितना डिसेंट स्कोर हमें देखने को मिला है। मतलब कुछ मैचेस के अंदर हमें जरूर लो स्कोरिंग गेम देखने को मिला है, तो कुछ मैचेस में काफी ज्यादा हमें हाई स्कोरिंग गेम देखने को मिला है। सो ओवरऑल अगर बात करें पिच तो एक न्यूट्रल विकेट है, जहां पर बल्लेबाजों के लिए भी कुछ ना कुछ है, स्पिनर्स के लिए भी कुछ ना कुछ है और पेसर्स के लिए भी कुछ ना कुछ है। स्पिनर्स को यहाँ पर दूसरी पारी में ज्यादा मदद मिला, ये ध्यान रखना। जो भी टीम सेकंड बॉलिंग करे उनकी आप एक एक्स्ट्रा स्पिनर पिक कर सकते हो और जो टीम पहले बॉलिंग करे उनके एक एक्स्ट्रा कटर बॉलर यानी फास्ट बॉलर जो डेथ में बॉलिंग करे उनको आप पिक कर सकते हो। चेन्नई सुपर किंग्स का होम वेन्यू है, टोटल 68 मैचेस टीम खेली, 46 मैच टीम जीती है। आरसीबी का बहुत ही खराब रिकॉर्ड इस वेन्यू पर रहा है, 13 मैच खेली है टीम, सिर्फ 5 मैच ये विन कर पाई है और 2008 के अंदर यहां पर लास्ट मैच जीती थी RCB against Chennai Super Kings, ठीक है। यानी दोनों टीमों के बीच में टोटल में अगर आप यहां पर देखेंगे ना तो 8 मैचेस खेले गए, 7 मैच चेन्नई सुपर किंग्स की टीम जीती इस वेन्यू पर, सिर्फ एक मैच आरसीबी की टीम जीती, वो भी तब जब 2008 के अंदर मैचेस खेले गए थे तब की ये बात है। यानी देख लो कितने साल हो गए और अभी तक आरसीबी यहां पर चेन्नई सुपर किंग्स को बीट नहीं कर पाई है। इकोनॉमी रेट की बात करेंगे, पेसर्स की इकोनॉमी रेट थोड़े से हाई है स्पिनर्स के कंपैरिजन में आईपीएल 2023 के अंदर, लेकिन विकेट टेकिंग एबिलिटी की बात करेंगे तो पेसर्स के ज्यादा बेहतर थे। लगभग 17 से 18 बॉल लग रहे थे एक विकेट निकालने के लिए फास्ट बॉलर को, और स्पिनर्स को 21 से 22 बॉल डालने पड़ रहे थे एक विकेट निकालने के लिए आईपीएल 2023 के अंदर। रन्स पर ओवर की बात करेंगे तो प्रति ओवर आईपीएल 2023 के अंदर 8.34 के अराउंड हमें रन्स बनते हुए देखने को मिला, यानी लगभग लगभग जो एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर था 160 टू 170 के अराउंड था। पेस वर्सेस स्पिन की बात करें, जो टोटल 9 मैचेस खेले गए थे आईपीएल 2023 के अंदर, इन 9 मैचेस के अंदर 65 विकेट्स मिले थे फास्ट बॉलर को। फर्स्ट इनिंग के अंदर 38, सेकंड इनिंग्स के अंदर 27, राइट आर्म फास्ट बॉलर को 58 विकेट्स मिले, लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर को 7, स्पिनर्स को ओवरऑल 46 विकेट मिले, फर्स्ट इनिंग के अंदर 23, सेकंड इनिंग्स के अंदर 23, राइट आर्म ऑफ स्पिनर को 16 विकेट, लेग ब्रेक स्पिनर को 15 wickets, left arm orthodox spinner को 13 and left arm chinaman spinner को 2 विकेट्स मिले। लास्ट मैच खेला गया था 24 मई 2023 को between Lucknow Super Giants and Mumbai Indians. इस मैच के अंदर 14 विकेट्स मिले थे पेसर्स गेंदबाज को एंड एक ही विकेट सिर्फ मिल पाया था स्पिनर्स को। बाउंड्री साइज ग्राउंड डायमेंशंस की बात करें, down the town straight boundary 77 metre है, square boundaries off और लेग साइड की 61 एंड 70 मीटर है, long off and long on boundary 72 and 77 metre है। वेन्यू रिकॉर्ड्स की बात करें, टी ट्वेंटी के अंदर ओवरऑल यहां पर 130 मैचेस खेले गए, 69 मैच पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती, 59 मैच सेकंड बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती, दो मैचेस यहां पर टाई रहे। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर यहां का 158 है। Highest score Chennai Super Kings की टीम बनाई 246, लोएस्ट स्कोर आरसीबी की टीम बनाई 70। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें, जो टोटल यहां पर 130 मैचेस खेले गए, अगर आप इसकी पैटर्न देखोगे 150 से नीचे 50 टाइम्स स्कोर बने, 150 टू 169 के बीच में 40 टाइम स्कोर बने, 170 टू 189 के बीच में 21 टाइम स्कोर बने एंड 190 प्लस यहां पर 19 टाइम्स स्कोर बने हैं।
वेदर रिपोर्ट की बात करें, क्लियर स्काई रहेगा, बारिश के इस मैचेस के अंदर बिल्कुल भी चांसेस नहीं है। दोनों टीमों के बीच में overall 32 head to head matches खेले गए। चेन्नई सुपर किंग्स की टीम 21 मैच जीती, आरसीबी की टीम 10 मैच जीती और एक मैच नो रिजल्ट रहा। टीम न्यूज अपडेट्स की बात करें, चेन्नई सुपर किंग्स टीम को लीड करेंगे M S Dhoni, overseas player है Devon Conway, Daryl Mitchell, Moeen Ali, Rachin Ravindra, Mitchell Santner, Matheesha Pathirana, Mustafizur Rahman and Maheesh Theekshana. Devon Conway ruled out हो चुके हैं first half of the IPL 2024 due to thumb injury. Matheesha Pathirana unavailable होंगे at least for four weeks for IPL 2024 due to hamstring injury. Shivam Dube available है, मुस्तफिजुर रहमान अवेलेबल है। रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर टीम को लीड करेंगे Faf du Plessis, overseas player है Faf du Plessis, Glenn Maxwell, Cameron Green, Tom Curran, Will Jacks, Lockie Ferguson, Reece Topley and Alzarri Joseph. सभी प्लेयर फिट है एंड सिलेक्शन के लिए अवेलेबल है। चेन्नई सुपर किंग्स टीम की प्रोबेबल प्लेइंग 11 की बात करूं, ऋतुराज गायकवाड़ और रचिन रविंद्र आपको ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे। नंबर तीन पे डेरियल मिचेल, नंबर चार पे शिवम दुबे, नंबर पांच पे विकेटकीपर बल्लेबाज M S Dhoni, Moeen Ali number छह पे Ravindra Jadeja, Deepak Chahar, Shardul Thakur, Tushar Deshpande and Maheesh Theekshana. RCB team की प्रोबेबल प्लेइंग 11 की बात करूं, Faf du Plessis and Virat Kohli opening करेंगे। नंबर तीन पे रजत पाटीदार, नंबर चार पे ग्लेन मैक्सवेल, नंबर पांच पे Cameron Green, Dinesh Karthik, Akashdeep, Karn Sharma, Alzarri Joseph, Vijay Kumar Vyshak and Mohammed Siraj. अब हम डिस्कस करते हैं चेन्नई सुपर किंग्स टीम के हर एक प्लेयर के बारे में फुल डिटेल में। स्टार्ट करते हैं ऋतुराज गायकवाड़ से। अगेंस्ट आरसीबी इनका 37 का एवरेज है और ये एवरेज और भी बढ़िया हो जाता है जब ये चेज कर रहे होते हैं। इस वेन्यू में भी रिकॉर्ड इनका डिसेंट है, स्पेशली बैट फर्स्ट करते हुए इन्होंने काफी अच्छा परफॉर्म किया है। अगर आप इनका लास्ट सीजन का भी रिकॉर्ड देखेंगे काफी डिसेंट था। 16 मैच के अंदर 590 का इन्होंने स्कोर किया था with the average of 42। Recent form भी इनकी शानदार है। तो ऋतुराज गायकवाड़ आपकी टीम में होने चाहिए। ग्रैंड लीग्स के अंदर आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, इवन आप स्मॉल लीग्स के अंदर भी इन्हें ट्राई कर सकते हो। लेकिन एक पैटर्न जो मैंने नोटिस किया वो आपके साथ मैं शेयर करना चाहूंगा। ऋतुराज गायकवाड़ का आप कोई भी आईपीएल एडिशन उठा करके देखिए, स्टार्टिंग मैचेस में कहीं ना कहीं ये फ्लॉप रहते हैं। तो अगर उसको आप लेकर के चलोगे तो एक आधी टीम में आप ड्रॉप कर सकते हो उस बेसिस पे। ये टूर्नामेंट के लास्ट तक अच्छे फॉर्म में आ जाते हैं, लेकिन इनिशियल मैचेस के अंदर फ्रेंड्स कहीं ना कहीं स्ट्रगल करते हुए देखे गए हैं। अभी के लिए स्मॉल लीग्स के अंदर इनको एज अ प्लेयर पिक करके चलना है। जीएल के अंदर आप इन्हें कैप्टन भी कर सकते हो और जीएल के अंदर इन्हें आप ड्रॉप भी कर सकते हो, सामने कोई बहुत बड़ा थ्रेट नहीं है। रचिन रविंद्रा अगेंस्ट आरसीबी अपना पहला मैच ये खेलेंगे, इस वेन्यू में भी अपना फर्स्ट मैच खेलेंगे। अगर आप इनका टी ट्वेंटी करियर स्टैट्स देखेंगे तो बॉलिंग से तो इन्होंने ठीक ठाक परफॉर्म किया, बट बैटिंग से अभी तक ज़्यादा ये प्रभावित नहीं कर पाए हैं। बट इंडिया के अंदर जो ओडीआई वर्ल्ड कप हुआ था उसमें आपने इनकी हुनर देखा था और काफ़ी अच्छे से फ्रेंड्स स्पिन को भी खेल रहे थे और पेस बॉलिंग को भी खेल रहे थे। प्लस ये ओपनिंग करेंगे, साथ में आपको दो से लेकर के चार ओवर की बॉलिंग भी करके दे सकते हैं। रिसेंट फॉर्म देखोगे तो ठीक ठाक आपको देखने को मिलेगा। तो Rachin Ravindra as a player, as a captain vice captain आप अपनी टीम के अंदर इनको कंसिडर कर सकते हो।
नेक्स्ट प्लेयर है डेरियल मिचेल। अब देखो ये जो पिच है ना M A Chidambaram stadium, Daryl Mitchell को बहुत ज़्यादा सूट करेगा। जिस तरीके की इनका बैटिंग स्टाइल है, इनको खेलना फ्रेंड्स यहाँ पर पसंद आएगा। अगेंस्ट आरसीबी एक मैच खेले, 16 इन्होंने स्कोर किया। वेन्यू पे अभी तक एक भी मैच खेले नहीं है। आप इनकी टी ट्वेंटी के करियर स्टैट्स देख सकते हो, 32 का इनका एवरेज है। रिसेंट फॉर्म की बात करें तो वो भी काफ़ी कमाल का फ्रेंड्स इन्होंने परफॉर्मेंस किया। अभी हाल फिलहाल में जो दी हंड्रेड हुआ था वहाँ पर इन्होंने अच्छा किया। फिर उससे पहले आप देखोगे तो फ्रेंड्स यहाँ पर टी ट्वेंटी ब्लास्ट हुआ तो वहाँ पर अच्छा किया। वर्ल्ड कप के अंदर अच्छा करके आ रहे हैं। तो डेरियल मिचेल को फ्रेंड्स इंडिया के अंदर खेलना काफी पसंद है। आप इन्हें ग्रैंड लीग्स के अंदर as a differential captain vice captain try कर सकते हो। शिवम दुबे अगेंस्ट आरसीबी हमेशा रेड हॉट फॉर्म में रहते हैं। 97 के इनका एवरेज है, 3 मैच खेले, 193 स्कोर के विद एवरेज ऑफ 97 और तीनों ही पारियां इनकी पहले बल्लेबाजी करती हुई आई है। तो पहले अगर चेन्नई बैटिंग करती है, शिवम दुबे आपके लिए मस्ट है पिक होंगे स्मॉल लीग्स के अंदर और ग्रैंड लीग्स में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि एम ए चिदम्बरम स्टेडियम के ऊपर अगर आप इनका रिकॉर्ड देखेंगे तो वो भी बढ़िया रहा है। स्पिन को बहुत अच्छे तरीके से खेलते हैं और रिसेंट फॉर्म भी इनका आपको शानदार देखने को मिल जाएगा, चाहे फर्स्ट क्लास क्रिकेट हो, टी ट्वेंटी हो या फिर हो फिफ्टी ओवर फॉर्मेट, सभी में फ्रेंड्स इन्होंने बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग दोनों से इन्होंने कमाल का परफॉर्मेंस किया है। और इस बार मुझे ऐसा लगता है कि धोनी इनको एज अ ऑलराउंडर यूज करेंगे, सिर्फ एज अ बैट्समैन आपको खेलते नजर नहीं, नहीं आएंगे, यानी बैटिंग के साथ साथ आपको बॉलिंग से भी कंट्रीब्यूशन करते हुए दिख सकते हैं। और लास्ट आईपीएल सीजन भी इनके लिए काफी शानदार रहा था, 16 मैच के अंदर 418 स्कोर किए थे with the average of 38। MS Dhoni against RCB 39 का इनका एवरेज है और स्पेशली इनका परफॉर्मेंस चेज करते और भी ज़्यादा बढ़िया रहता है। अगर आप ग्राउंड पर रिकॉर्ड देखेंगे तो ग्राउंड पर भी इनके रिकॉर्ड काफ़ी शानदार रहा है। टी ट्वेंटी के अंदर इनका 38 का एवरेज है। लास्ट सीजन एम एस धोनी के लिए भूलने लायक जैसा सीजन था, हालांकि ज़्यादा इनको मौका नहीं मिला था, बट जितना मौका मिला ज़्यादा मैचेस के अंदर ये प्रभावित नहीं कर पाए थे। रिसेंट फॉर्म आपके सामने है, मोस्ट ऑफ द मैचेस के अंदर ये नॉट आउट नजर आएंगे, क्योंकि बहुत कम इनको फ्रेंड्स पर मौका मिला था। ठीक है, तो एम एस धोनी इस मैच के अंदर स्पेशली पहले बैटिंग आती है चेन्नई सुपर किंग्स की, तभी ट्राई कीजिएगा, चेज करते हुए मैं इनको रेकमेंड आपको नहीं करूंगा। Moeen Ali against RCB 4 match खेले, 79 इन्होंने स्कोर किया, प्लस 3 विकेट्स निकाले। वेन्यू पे 9 match 68 run plus 6 wicket. Recent form Moeen Ali का देखोगे तो ठीक ठाक आपको देखने को मिल जाएगा। लास्ट सीजन मोइन अली ने बॉलिंग से अच्छा परफॉर्मेंस किया था as compare to batting. Batting इनका श्योर नहीं है, नंबर 3 पर खेलेंगे या फिर नंबर 6 पर खेलेंगे, ये आपको 30 मिनट्स पहले डेडलाइन से पता लगेगा। तो जो भी होगा आपको हम टेलीग्राम चैनल पर अपडेट कर देंगे, सो मेक श्योर आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर ले, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। देखो मोइन अली को अगर आपको ट्राई करना है तो एज अ प्लेयर पिक करके चलना, मैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए रिकमेंड नहीं करूंगा। Ravindra Jadeja against RCB 30 match खेले, 26 विकेट निकाले हैं और इनकी परफॉर्मेंस सेकंड बॉलिंग कर तो ज्यादा अच्छी रही है, तो इस चीज को आपको ध्यान रख करके चलना है। और स्पिनर्स यहाँ पर दूसरी पारी में अच्छा करते भी हैं। वेन्यू पर रिकॉर्ड देखोगे यहाँ पर 42 मैच खेले, 30 विकेट्स निकाले हैं। लास्ट सीजन 16 मैच खेले थे, 20 विकेट्स निकाले थे। रिसेंट फॉर्म इनके आपको बढ़िया देखने को मिल जाएंगे। टेस्ट क्रिकेट के अंदर अच्छा करके आ रहे हैं, व्हाइट बॉल क्रिकेट के अंदर ठीक ठाक आपको इनके रिकॉर्ड देखने को मिलेंगे।
Deepak Chahar against RCB eight match खेले, सिक्स विकेट निकाले हैं और इनकी आप इनिंग वाइज स्टैट्स देखेंगे तो सभी विकेट्स पहले बॉलिंग करते हुए, सेकंड बॉलिंग करते हुए दीपक चहर ने दो मैच खेले हैं अगेंस्ट आरसीबी और दोनों में विकेट ले रहे हैं। वेन्यू पे भी रिकॉर्ड आप देखोगे तो फ्रेंड्स यहाँ पर 14 मैच खेले, 19 विकेट से निकाले हैं। लास्ट सीजन 10 मैच 13 विकेट्स और रिसेंट फॉर्म इनका तो बहुत ही शानदार है, लेकिन आपको देखना पड़ेगा अगर आप Faf du Plessis plus Virat Kohli दोनों को इकट्ठे अपने टीम में ट्राई कर रहे हो तो फिर वहां पर दीपक चहर को लेने का कोई मतलब बनता नहीं है, क्योंकि ये नई बॉल से आपको बॉलिंग करते नजर आएंगे। पावर प्ले के अंदर ये दो से तीन बार, इवन कभी कभी पूरे चार बार भी ये कंप्लीट कर लेते हैं। तो उस सिचुएशन में होगा क्या, या तो विराट कोहली और फाफ डु प्लेसिस में से कोई फ्लॉप होगा या फिर फ्रेंड्स दीपक चहर फ्लॉप होंगे। तो अगर आप दोनों को ट्राई कर रहे हो तो दीपक चहर को ड्रॉप करो, अगर आप दीपक चहर को ड्रॉप कर रहे हो तो फिर विराट प्लस फाफ दोनों को ट्राई करके चल। इस तरीके से आपको अपनी कॉम्बिनेशन क्रिएट करके चलना। भाई बता दो फॉर्म दीपक चहर का बढ़िया है, तो ग्रैंड लीग्स के अंदर जैसा मैंने आपको सिनेरियो बताया उसके अकॉर्डिंग आपको अपनी टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट करनी है। शार्दुल ठाकुर ये इस मैच के सबसे बड़े गेम चेंजर प्लेयर होने वाले हैं। स्मॉल लीग्स के अंदर ट्राई कर सकते हो आप लोग, ग्रैंड लीग्स के अंदर इनको ट्राई कर सकते हो। पहले बॉलिंग करे तो ट्राई कर सकते हो, सेकंड बॉलिंग करे तो ट्राई कर सकते हो। अगेंस्ट आरसीबी 10 मैच 12 विकेट्स, दोनों ही इनिंग्स के अंदर इन्होंने अच्छी बॉलिंग की, ग्राउंड पर रिकॉर्ड इनके ठीक ठाक आपको देखने को मिल जाएंगे। और लास्ट सीजन ज़्यादा कुछ खास ये नहीं कर पाए थे, इनका यूज भी उतना अच्छे तरीके से किया नहीं गया था। रिसेंट फॉर्म देखोगे शार्दुल ठाकुर के तो आपको बढ़िया देखने को मिल जाएगा। बैटिंग आता तो बैटिंग से भी फ्रेंड्स आपको ये कंट्रीब्यूट करते हुए दिख सकते हैं। स्पेशली मैं बोलूंगा फर्स्ट बॉल करें तो बिल्कुल भी आप इनको ड्रॉप मत कीजिएगा। तुषार देशपांडे लास्ट सीजन के आप कह सकते थे स्टार प्लेयर थे for Chennai Super Kings. 16 match खेले थे लास्ट सीजन, 21 विकेट्स निकाले थे अगेंस्ट आरसीबी। एक मैच खेले हैं, तीन विकेट निकाले और तीनों विकेट सेकंड बॉलिंग करते हुए आए। तुषार देशपांडे को मैंने नोटिस किया है, ये ना सेकंड बॉलिंग करते तो ज़्यादा इनकी अच्छी परफॉर्मेंस, इनकी करियर स्टार्ट्स आप देखोगे तो पहले इनिंग्स के कंपेरिजन में दूसरी इनिंग्स में अच्छा परफॉर्मेंस किया है। ग्राउंड पर भी देख सकते हो सेकंड इनिंग्स में ज़्यादा बेहतर आपको परफॉर्मेंस देखने को मिलेंगे। रिसेंट फॉर्म इनका भी यहाँ पर ठीक ठाक आपको देखने को मिल जाएगा। तो सेकंड बॉलिंग अगर करती है चेन्नई सुपर किंग्स की टीम तो आप इन्हें कंसिडर कर सकते हो। महीश तीक्षणा अगेंस्ट आरसीबी काफी शानदार परफॉर्मेंस रहा है। Three match eight wickets, first inning हो सेकंड इनिंग्स हो, दोनों इनिंग्स में इन्होंने कमाल का परफॉर्मेंस किया है। सरप्राइजिंगली इस वेन्यू पे इन्होंने कुछ खास अभी तक किया नहीं। Seven match only three wickets. Recent form अगर आप देखोगे तो एवरेज फॉर्म देखने को मिलेगा। पिछले 10 से 15 इनिंग्स के अंदर एक मैच के अंदर इन्होंने चार विकेट्स निकाले, इसके अतिरिक्त सभी मैचेस के अंदर बिलो एवरेज परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला है। बट स्टिल महीश तीक्षणा को मैं आपको मैं रेकमेंड करूंगा, चाहे पहले बॉलिंग करे सेकंड बॉलिंग करे, दोनों इनिंग्स के अंदर आप इन्हें कंसीडर करके चले, क्योंकि आरसीबी की टीम ऑफ स्पिनर के सामने काफी स्ट्रगल करती है। मोइन अली ने इनको परेशान किया है, महीश तीक्षणा ने परेशान किया है, तो हर बार का आरसीबी का यही है, विकेट हमेशा फ्रेंड्स यहां पर लूज करती है आरसीबी की टीम ऑफ स्पिनर के सामने, और महीश तीक्षणा को विकेट यहां पर मिल सकते हैं। बेंच पे आपको दिखेंगे डेवन कॉनवे जो कि नहीं खेलने वाले हैं। अजिंक्य रहाणे को मुझे नहीं लगता कि मौका मिलेगा, अगर मौका मिलता है तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हो, क्योंकि जैसा मैंने बात आपको ऋतुराज गायकवाड़ के बारे में बताया कि जो भी इनिशियल मैचेस होते हैं आईपीएल के, वहां पर वो फ्लॉप रहते हैं। उसके जस्ट ऑपोजिट है अजिंक्य रहाणे के साथ। अजिंक्य रहाणे स्टार्टिंग मैचेस में आईपीएल के काफ़ी अच्छा करते हैं और लास्ट तक परफॉर्मेंस उनका डिप हो जाता है। तो अगर इनको खेलने का मौका मिलता है ट्राई कर सकते हो। इन्होंने हाल ही में रणजी ट्रॉफी खेला था, बहुत ही साधारण परफॉर्मेंस रहा था, तो मुझे लगता नहीं कि इनको मौका इस मैच में मिलेगा। मिलता भी तो मैं ट्राई नहीं करूंगा। Mitchell Santner I don't think कि इनको मौका मिलने वाला इस मैच के, क्योंकि चार ही फॉरेन प्लेयर खेल सकते हैं एक मैच में एक टीम की तरफ से। मुस्तफिजुर रहमान खेल सकते हैं इस मैच के अंदर, किसके प्लेस पर खेलेंगे थोड़ा सा कहना अभी के लिए मुश्किल है, बट इनको चांस यहाँ पर मुझे लगता है कि मिल सकता है। नाइन मैच खेले, सिक्स विकेट निकाले हैं और आप अगर इनिंग वाइज इनका स्टैट्स देखेंगे अगेंस्ट आरसीबी तो ठीक ठाक रहा, ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं है। रिसेंट फॉर्म हालांकि इनका बढ़िया आपको देखने को मिल जाएगा और मुझे लगता है कि इस पिच पे ये आपको बहुत बढ़िया करके दे सकता है। अभी तक कोई मैच इन्होंने खेला नहीं है, कटर बॉल डालते हैं, स्लोअर बॉल डालते हैं और यहाँ पर उस टाइप के गेंदबाज ने सबसे ज़्यादा विकेट निकाले तो खेलते हैं। और अगर चेन्नई पहले बॉलिंग करती है, मुस्तफिजुर रहमान आपके लिए मस्ट है पिक होंगे। मतीशा पथिराना नहीं खेलने वाले हैं। नई बॉल से आपको बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे दीपक चहर, महीश तीक्षणा, तुषार देशपांडे। डेथ में दिखेंगे शार्दुल ठाकुर, रविंद्र जडेजा एंड तुषार देशपांडे। अब हम डिस्कस करते हैं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के हर एक प्लेयर के बारे में फुल डिटेल, बट उससे पहले हम बात करते हैं आज के अपने गिव अवे क्वेश्चन के बारे में। तो क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है, हर कोई पार्टिसिपेट कर सकता है। सबसे ज़्यादा रन कौन बनाएगा इस मैच में, सबसे ज़्यादा विकेट कौन लेगा इस मैच में, सबसे ज़्यादा कैच कौन पकड़ेगा इस मैच में और कौन बनेगा इस मैच का मैन ऑफ the match, ये आपको बताना है कमेंट सेक्शन के अंदर। और जो भी पहले पांच यूजर इसका सही आंसर देंगे उनको गिव प्राइज मिल जाएगा। स्टार्ट करते हैं फाफ डु प्लेसिस से। अगेंस्ट सीएसके थ्री मैच खेला इन्होंने, 108 स्कोर किए। फर्स्ट इनिंग, सेकंड इनिंग्स दोनों इनिंग्स में इन्होंने कमाल का परफॉर्मेंस किया है। वेन्यू पे इनका 37 का एवरेज है और ये एवरेज बढ़ के 54 का हो जाता है जब ये चेंज करते हैं। लास्ट सीजन 57 के एवरेज से 14 मैचेस के अंदर 730 इन्होंने स्कोर किया था और सेकंड हाईएस्ट रन स्कोर थे after Shubman Gill. Recent form की बात करें, एवरेज इनका रहा है। साउथ अफ्रीका टी लीग के स्टार्टिंग मैचेस के अंदर उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए थे, लेकिन सीजन एंड होते होते इन्होंने काफ़ी कमाल का परफॉर्म किया था। लास्ट के पांच मैचेस के अंदर ये तीन फिफ्टी प्लस स्कोर करके आ रहे हैं। डुप्लेसिस सीएसके से पहले खेलते थे, उनकी स्ट्रेंथ फिटनेस के बारे में पता है, तो डुप्लेसिस को आप जरूर ट्राई करें। इवन आपके लिए एक सेफ ऑप्शन है स्मॉल लीग्स के अंदर कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, स्पेशली चेज करें तो जरूर ट्राई करें। विराट कोहली अगेंस्ट सीएसके 37 का एवरेज है, वाइल बैटिंग फर्स्ट 47 का एवरेज है। चेज कर तो ज़्यादा कुछ खास इन्होंने किया नहीं है। वेन्यू पे इनका 32 का एवरेज है और चेज कर तो वेन्यू पे इनका 33 का एवरेज हो जाता है। Last season fourth highest run scorer थे Shubman Gill, Faf du Plessis and Devon Conway के बाद। 14 मैचेस के अंदर 639 स्कोर किए थे 53 के एवरेज से। रिसेंट फॉर्म की बात करेंगे, रिसेंट फॉर्म इनका हमेशा बढ़िया रहता है। विराट कोहली भी एक सेफ ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। सामने कोई बहुत बड़ा थ्रेट नहीं है जो कि इनको परेशान करेगा। अगर बहुत ज़्यादा ग्रास होता है, इनिशियल मोमेंट स्विंग ज़्यादा अगर देखने को मिलेगा तो हो सकता है कि दीपक चहर इनको परेशान करे, अदरवाइज कोई ज़्यादा समस्या इनको नहीं आएगी इस मैच में। तो इनको भी आप लोग मैक्स टू मैक्स टीम में ट्राई कर सकते हैं as a player, as a captain vice captain.
Rajat Patidar against CSK one match खेले, 21 के इन्होंने स्कोर किए। वेन्यू पे टू मैच खेले, 9 स्कोर ये किए हैं। टी ट्वेंटी के अंदर इनका 37 के एवरेज है। रिसेंट फॉर्म की बात करेंगे तो ठीक ठाक फॉर्म इनका रहा है। अब देखो रजत पाटीदार भी स्पिन को बहुत अच्छे तरीके से खेलते हैं, तो एक डिफरेंशियल प्लेयर आपके लिए निकल करके आ सकते हैं। किसी का भी ध्यान इनके ऊपर नहीं है। आप चाहो तो आरसीबी के टॉप थ्री ट्राई कर सकते हैं, स्पेशली चेज करे तो, ठीक है। और अगर पहले बैटिंग आती है तब दोनों ओपनर में से किसी भी एक ओपनर को ड्रॉप करके रजत पाटीदार को रोटेट कर सकते हो, या फिर आप चाहो तो तीनों को भी ट्राई करने का रिस्क ले सकते हो। ग्लेन मैक्सवेल अगेंस्ट सीएसके 30 का एवरेज है, प्लस सिक्स विकेट इन्होंने निकाला। चेज करते हुए रिकॉर्ड ज़्यादा बढ़िया है। वेन्यू पे अगर आप इनका रिकॉर्ड देखेंगे 59 का एवरेज है, जो कि कहीं ना कहीं मेरे को सरप्राइज किया था। स्टैट स्लो विकेट पे भी ग्लेन मैक्सवेल ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया, स्पेशली बैट फर्स्ट के अंदर ये ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। लास्ट सीजन 33 का एवरेज था, प्लस थ्री विकेट से निकाले थे। और रिसेंट फॉर्म आपको बताने की जरूरत नहीं, काफ़ी कमाल की परफॉर्मेंस करके आ रहे। ओडी वर्ल्ड कप के अंदर इन्होंने इंडिया के अंदर अच्छा किया और उसके बाद कई सारे सीरीज हुए, वहाँ पर भी ये अच्छी परफॉर्मेंस करके आ रहे। तो ग्लेन मैक्सवेल एक आपके लिए बेस्ट चॉइस होंगे कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। स्मॉल लीग्स के लिए, ग्रैंड लीग्स के लिए दोनों टीम्स में ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग इनकी इस मैच में करने की जो चांसेस है काफ़ी है, क्योंकि सामने वाली टीम में काफ़ी सारे आपको लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज देखने को मिल जाएंगे, तीन से चार। नेक्स्ट प्लेयर है Cameron Green. Against CSK two match खेले, 18 इन्होंने स्कोर किया। इस वेन्यू पे टू मैच 47 स्कोर और लास्ट सीजन इनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा था। 50 के एवरेज से 16 मैचेस के अंदर 452 स्कोर किए थे, plus six wicket. Recent form बहुत बढ़िया, फर्स्ट क्लास क्रिकेट हो, ओडीआई क्रिकेट हो, टी ट्वेंटी हो, सभी फॉर्मेट के अंदर काफ़ी कमाल की परफॉर्मेंस करके आ रहे। देखो कैमरन ग्रीन को ये वेन्यू उतना ज़्यादा सूट नहीं करेगा जितना वानखेड़े स्टेडियम करेगा या फिर एम चिन्नास्वामी स्टेडियम सूट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे नहीं लगता कि कैमरन ग्रीन को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाया जाना चाहिए, ठीक है। इनको अगर ट्राई करना है तो एज अ प्लेयर पिक करें, अदरवाइज आप ड्रॉप करने का भी रिस्क ले सकते हो। दिनेश कार्तिक बहुत नीचे बल्लेबाजी कर रहे हैं, ट्राई तभी कीजिएगा जब आरसीबी पहले बैटिंग करे और अगर लगता है कि आरसीबी के टॉप ऑर्डर में से दो तीन बल्लेबाज जल्दी आउट हो जाएंगे तो उस सिचुएशन में इनका रोल थोड़ा सा इंक्रीज हो सकता है, अदरवाइज मुझे ज़्यादा इनसे उम्मीद इस मैच में नहीं है। आकाशदीप, इस प्लेयर के ऊपर आप नज़र रखना, ये प्लेयर इस आईपीएल सीजन के अंदर काफ़ी अच्छा परफॉर्म करने वाला है, ठीक है। और ये विकेट इस प्लेयर को सूट भी करेगा मुझे जहां तक लगता है। अगेंस्ट सीएसके एक ही मैच खेले, विकेट ले इस वेन्यू पे कोई मैच खेले नहीं है। रिसेंट फॉर्म बहुत ही ज़्यादा इंक्रेडिबल रहा है, हर एक फॉर्मेट के अंदर प्लेयर प्रभावित कर रहा है। अभी टेस्ट क्रिकेट हुआ तो वहां पर भी इन्होंने शानदार परफॉर्मेंस किए थे, specially bat sorry specially ball first के अंदर इनको आप जरूर ट्राई करें। अगर आरसीबी पहले बॉलिंग करती है इनका रोल बढ़ सकता है, डेथ में भी आपको बॉलिंग करते हुए दिख सकती है, मिडिल फेज में आपको बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। कर्ण शर्मा सेवन मैच खेले, थ्री विकेट्स निकाले सीएसके के अगेंस्ट, इस वेन्यू पे टू मैच खेले, विकेट ले रहे हैं। और अगर आप इनका रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो ठीक ठाक आपको देखने को मिल जाएगा। देखो मैं करण शर्मा को इस मैच के अंदर रेकमेंड नहीं कर रहा हूं, अगर आपको ट्राई करना है आप इनको कर सकते हो। इनका जो रिकॉर्ड है राइट हैंडर्स बल्लेबाज के अगेंस्ट ज़्यादा बेहतर है as compare to left handers, और सामने आपको लेफ्ट हैंडर्स थोड़ा सा ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे, that's why मैं इनको रेकमेंड नहीं कर रहा हूँ। अगर सेकंड बॉलिंग करे तो इन्हें ट्राई कर सकते हो, बट फर्स्ट बॉलिंग अवॉइड करके चलिए। अल्जारी जोसेफ प्रैक्टिस मैच के अंदर चार विकेट निकाल करके आ रहे हैं और आकाशदीप ने दो विकेट निकाले थे।
हेड टू हेड के अंदर थ्री मैच खेले, फाइव विकेट्स निकाले हैं और तीनों ही मैच पहले बॉलिंग करते हुए इन्होंने खेला है अगेंस्ट सीएसके। वेन्यू पे अभी तक एक भी मैच नहीं खेले हैं और लास्ट सीजन सेवन मैच खेले थे, सेवन विकेट्स निकाले थे। रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो बढ़िया है, विकेट टेकिंग बॉलर ही है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर अल्जारी जोसेफ अगर ट्राई कर रहे हो ना तो ट्राई करना बनता है पहले बॉलिंग में। क्यों? क्योंकि जो भी सीएसके के मोस्टली बल्लेबाज है ना वो मतलब थोड़ा सा शॉर्ट बॉल के सामने स्ट्रगल करते हैं, चाहे रचिन रविंद्रा की आप बात कर लो, चाहे आप ऋतुराज गायकवाड़ की बात कर लो, शिवम दुबे की बात कर लो, तो चीज़ें कहीं ना कहीं आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अल्जारी जोसेफ का रोल वहां पर इंक्रीज हो सकता है, मिडिल फेज में बॉलिंग करेंगे प्लस डेथ में बॉलिंग करेंगे, तो एज अ प्लेयर ट्राई करना बनते है, स्पेशली बॉल फर्स्ट के अंदर। विजय कुमार वैश्य, देखो ये ना प्लेयर अच्छा करके आ रहा है, लगातार आप देख सकते हो इनकी परफॉर्मेंस सभी मैचेस के अंदर आपको विकेट देखने को मिल जाएंगे फर्स्ट क्लास क्रिकेट के अंदर। सीएसके के अगेंस्ट एक मैच खेले हैं, एक विकेट निकाले हैं, इस वेन्यू में भी तो कोई मैच खेले नहीं है। लास्ट सीजन सेवन मैच खेले थे, नाइन विकेट्स इन्होंने निकाला था। देखो विजय कुमार को मैं सेकंड इनिंग्स के अंदर आपको रिकमेंड करूंगा, अगर आप इनका करियर स्टैट्स देखोगे तो सेकंड बॉलिंग कर तो ज़्यादा आपको बेहतर देखने मिलेंगे। मोहम्मद सिराज अगेंस्ट सीएसके काफी साधारण परफॉर्मेंस रहा है, नाइन मैच टू विकेट्स और इस वेन्यू पे सेवन मैच खेले, सेवन विकेट्स निकाले। रिसेंट फॉर्म की बात करेंगे, ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहा है, ना ज़्यादा अच्छा रहा ना ज़्यादा खराब रहा है। अब देखो सिराज अगर आप ट्राई कर रहे हो तो आपको सीएसके के टॉप ऑर्डर बल्लेबाज ड्रॉप करने पड़ेंगे, क्योंकि ये नई बॉल से विकेट निकालने के लिए जाना जाता है, डेथ में उतने ज़्यादा इफेक्टिव ही आईपीएल के अंदर रहे नहीं है। बेंच प्लेयर की बात करें, टॉम करन दिखेंगे, चांसेस इनके काफी कम इस मैच में खेलने का, अगर खेलने का मौका मिलता है आंख बंद करके इनको ट्राई कर लीजिएगा। इनकी बॉलिंग को काफी सूट करेगा पिच, जिस तरीके का फ्रेंड से कटर बॉल डालते हैं, लेंथ के अंदर वेरिएशन करते हैं, गति के अंदर वेरिएशन करते हैं, डेथ में बॉलिंग करते हैं, मतलब कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी एक अच्छी चॉइस होंगे स्पेशली बॉल फर्स्ट के अंदर। तो अगर खेलने का मौका मिलता है मस्ट है पिक है स्मॉल लीग के अंदर एज अ प्लेयर पिक कीजिए, और ग्रैंड लीग्स के अंदर इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, बैटिंग बॉलिंग फील्डिंग तीनों से आपको ये कंट्रीब्यूट करते हुए नजर आएंगे। अनुज राव चांसेस काफी कम है खेलने का, अगर खेलते भी है तो दिनेश कार्तिक के प्लेस पर खेलेंगे, हालिया फॉर्म ज्यादा कुछ खास इनका रहा नहीं है। Will Jacks hit and miss type player है, रिसेंट फॉर्म इनका ठीक ठाक है, बट चांसेस बहुत कम इस मैच पे खेलने का। लॉकी फर्गूसन को मौका मिल सकता है अल्जारी जोसेफ के प्लेस पे, बट मुझे नहीं लगता कि स्टार्ट लॉकी फर्गूसन इसे कराएंगे, क्योंकि प्रैक्टिस मैच के अंदर अल्जारी जोसेफ चार विकेट लेकर के आ रहे हैं। हालांकि अगर फर्गूसन का भी अगर फॉर्म देखेंगे तो हालिया फॉर्म बढ़िया रहा, ओडीआई वर्ल्ड कप के अंदर अच्छा करके आ रहे हैं, और अभी जो सीरीज खेला गया था रिसेंटली टी ट्वेंटी सीरीज, वहां पर भी इन्होंने काफी कमाल का परफॉर्मेंस किया था। तो फर्गूसन को अगर मौका मिलता है तो फर्गूसन को भी आप ट्राई कर सकते हो। नई बॉल से बॉलिंग करते नजर आएंगे Mohammed Siraj, Vijay Kumar Vyshak, Alzarri Joseph and Akashdeep. Death में Mohammed Siraj, Vijay Kumar Vyshak, Alzarri Joseph and Akashdeep. Player battle matchups की बात करें, ऋतुराज गायकवाड़ का स्ट्रगल किसी भी आरसीबी बॉलर के अगेंस्ट नहीं रहा है। हालांकि एक बार इनको सिराज और एक बार इनको अल्जारी जोसेफ ने आउट किया है, बट सामने कोई बहुत बड़ा थ्रेट मुझे नजर नहीं आ रहा है।
रचिन रविंद्रा को एक बार सिराज ने आउट किया है और बाकी गेंदबाजों से इनका आमना सामना होना बाकी है। देखो सिराज इनके लिए with the new ball threat होंगे क्योंकि सिराज का लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज के अगेंस्ट रिकॉर्ड बहुत ही शानदार है। शिवम दुबे का स्ट्रगल अल्जारी जोसेफ के अगेंस्ट रहा, एक बार आउट किया अल्जारी जोसेफ ने और एक बार इनको ग्लेन मैक्सवेल ने आउट किया। मेरे अकॉर्डिंग अल्जारी जोसेफ इनके लिए बहुत बड़े थ्रेट होंगे क्योंकि शिवम दुबे शॉर्ट बॉल के अगेंस्ट थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं और हार्ड बॉल अल्जारी जोसेफ हमेशा करते हैं, तो यहाँ पर ये बैटल्स देखने लायक होगा। और अल्जारी जोसेफ मिडिल फेज में बॉलिंग करेंगे और मिडिल फेज में बैटिंग करेंगे, तो शिवम दुबे को काफ़ी संभल कर बल्लेबाजी करना पड़ेगा। डेरिल मिचेल का स्ट्रगल किसी भी गेंदबाज के अगेंस्ट नहीं रहा है, किसी भी एक सिंगल गेंदबाज ने आरसीबी का आउट इनको अभी तक नहीं किया, हालांकि सैंपल साइज बहुत ज़्यादा छोटा है। मोइन अली को एक बार अल्जारी जोसेफ ने आउट किया और एक बार ग्लेन मैक्सवेल ने। रविंद्र जडेजा को दो बार अल्जारी जोसेफ ने आउट किया और एक बार ग्लेन मैक्सवेल ने। तो अल्जारी जोसेफ मेरे अकॉर्डिंग अच्छे विकल्प होंगे क्योंकि जो भी मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज है फिर टॉप ऑर्डर बल्लेबाज ऑलमोस्ट सबको अल्जारी जोसेफ ने यहाँ पर आउट किया हुआ है। फाफ डु प्लेसिस का स्ट्रगल रहा है महीश तीक्षणा के अगेंस्ट, इसके अतिरिक्त जितने भी गेंदबाज है सभी के अगेंस्ट उन्होंने शानदार परफॉर्मेंस किया है। विराट कोहली को तीन बार रविंद्र जडेजा ने आउट किया है, एक बार दीपक चहर और एक बार शार्दुल ठाकुर, एक बार मिचेल सैंटनर। देखो जडेजा इनके लिए थ्रेट होंगे। लास्ट सीजन में जडेजा ने क्लीन बोल्ड इनको कर दिया था। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिन के सामने हमेशा से विराट कोहली का स्ट्रगल रहता है। ग्लेन मैक्सवेल का स्ट्रगल रहा है रविंद्र जडेजा के अगेंस्ट, सेवन टाइम जडेजा ने इनको आउट किया, जो कि सबसे ज्यादा किसी भी गेंदबाज ने आउट किया इनको। दो बार इनको शार्दुल ठाकुर ने आउट किया, तीन बार महीश तीक्षणा और दो बार मिचेल सैंटनर। अब देखो थोड़ा सा मुझे अब डर लग रहा है इनको कैप्टन वाइस कैप्टन करने में, क्योंकि बैटिंग से मुझे थोड़ा उम्मीद इनसे कम नजर आ रहा है, क्योंकि सामने बहुत बड़े थ्रेट है, क्योंकि ये मिडिल फेज में बैटिंग करेंगे और वो जितने भी गेंदबाज इनको परेशान को मिडिल ओवर्स में आपको बॉलिंग करते हुए नजर आएंगे। तो हो सकता है इस मैच में ग्लेन मैक्सवेल बैटिंग से आपको ज़्यादा बड़ी पारी खेलकर ना दे पाए, तो इनको एज अ प्लेयर भी पिक करके जा सकते हो। कैमरन ग्रीन को जडेजा ने एक बार आउट किया और एक बार तुषार देशपांडे ने। दिनेश कार्तिक को तीन बार जडेजा ने आउट किया है, एक बार शार्दुल ठाकुर और एक बार तुषार देशपांडे ने। फिलहाल के लिए मेरा डेमो टीम में इस मैच का जो फाइनल ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग टीम होगा आपको मिलेगा टेलीग्राम चैनल पर, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में जरूर आप ज्वाइन कर लीजिएगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे कर दीजिए। विकेट कीपिंग सेक्शन से मैं फिलहाल के लिए एम एस धोनी को पिक करके चल रहा हूं। जिसकी टीम पहले बैटिंग करेगी उसको मैं लेकर जाऊंगा। आरसीबी पहले बैटिंग करेगी मैं दिनेश कार्तिक के साथ जाऊंगा, सीएसके पहले बैटिंग करेगी तो एम एस धोनी के साथ मैं जाऊंगा। बैटिंग सेक्शन से Ruturaj Gaikwad, Virat Kohli, Faf du Plessis and Shivam Dube को मैं पिक करके चल रहा हूं। ऑलराउंडर सेक्शन में ट्राई किया रविंद्र जडेजा, कैप्टन ने फिलहाल के लिए मेरी टीम की Glenn Maxwell, but high chance है कि मैं ये चेंज कर दूंगा जिस तरीके का पूरा सिनेरियो बिल्डअप हो रहा है। कैमरन ग्रीन को मैंने एज अ प्लेयर पिक किया, आप चाहो तो इनको ड्रॉप करने का भी रिस्क ले सकते हो। रचिन रविंद्रा को एज अ मैं वाइस कैप्टन ट्राई करके चल रहा हूँ, हो सकता है मैं इनको एज अ प्लेयर पिक करूँ, वाइस कैप्टन ना करूँ। बॉलिंग सेक्शन से महीश तीक्षणा एंड अल्जारी जोसेफ को मैंने फिलहाल के लिए ट्राई किया है। अब देखो इस टीम के अंदर ना कई सारे चेंजेज हो सकते हैं according to pitch, according to playing eleven, तो आप लोग टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दिया है। अब हम बात करते हैं safe option for captain vice captain small leagues के अंदर किसको कर सकते हो।
ये तीन प्लेयर आपके लिए काफी सेफ ऑप्शन होंगे कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए स्मॉल लीग्स के अंदर, Virat Kohli, Faf du Plessis, Ruturaj Gaikwad. अगर आप ग्रैंड लीग्स खेल रहे हो तो ग्रैंड लीग्स के अंदर मैं आपको रेकमेंड करूंगा शार्दुल ठाकुर, जिनको मैंने अभी स्मॉल लीग्स के अंदर भी ट्राई नहीं किया, जो कि मैं 110% ट्राई करने वाला हूं। स्पेशली बॉल फर्स्ट के अंदर आप शार्दुल ठाकुर को ट्राई करके चलोगे। शिवम दुबे को आप लोग फ्रेंड्स यहाँ पर ग्रैंड लीग्स के अंदर कर सकते हो। कब ट्राई करना है? जब सीएसके की टीम पहले यहाँ पर बल्लेबाजी करेगी। इसके अतिरिक्त आप लोग यहाँ पर ट्राई कर सकते हो जडेजा को।